ऑप्शन ट्रेडिंग से तीन से चार हजार रुपए हर रोज का कैसे कमाया जाए आज के सेशन का एजेंडा ये है बट उससे पहले कुछ बेसिक चीजों पर बात कर लेते हैं देखो ऑप्शन ट्रेडिंग एक ऐसी चीज है ना जिसमें जादा तर लोग आपको ये कहना मिलत है कि 99% लोग इसमें पैसा नहीं कमा पाते हैं गवा के चले जाते हैं सर्फ 1% लोग पैसा कमाते हैं बिलकुल अगरी करता हूं मैं इस बात से लेकिन जला मुझे ये बताए कि दुनिया के ऐसी कौन से इंडस्ट्री है जहां पर सक्सेस रेशियो 1% से जादा है दुनिया की कोई भी इंडस्ट्री ले लो सर सौ स्टाटप खुलते हैं तो एक कोई अच्छा कर पाता है एक लाख लोग आई-एस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो साथ 1% आई-एस बन पाते हैं सर एक लाख लोग अगर मेडिकल की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो 1% एक लाख लोग आई- पैसा कमाते हैं तो गलत क्या है आम नौट प्रोफेशनल टेडर मेरे मुल्टिबल बिजनेसें मुल्टिबल वेंचेश हैं बट फिर भी मैं ऑप्शन टेडिंग को फेवर इसलिए करता हूं कि मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं मेरे सरकल में ऐसे बहुत सारे लोग कर रहे हैं because of this option trading so कोई मुझे कहे कि बिगार है जुआ है गामलिंग है मत करो तो मैं कैसे बिलीव कर लो मैं तो हाँ गामलिंग हो सकता है जुआ हो सकता है उनके लिए जो बिना सीखे तुक्के के साथ करते हैं आखर वो जो 99% लोग फेलियर हैं जो 99% लोग पैसा नहीं कमा पा रहे हैं क्या कारण है नहीं कमा पा रहे हैं कुस्तो कारण है ना अगर वो 99% IAT नहीं क्रैक कर पा रहे हैं तो कुस्तो कारण है ना वो 99% स्टार्ट अप फेल हो जा रहे हैं तो कुस्तो कारण है ना तो आज के सेशन में हम वो कारण भी बात करने वाले हैं जिसकी लोग ऑप्षिन ट्रेडिंग से पैसा कमाना तो छोड़ो सर जितना पैसा उनके पास होता है सब गवा करके चले जाते हैं ठीक है तो एक डिस्क्लामर पहले बात कर लूँ शिक्स्टी-फॉटी का रेश्यो बहिए ऐसा है कि इसको ना भूले कभी सरी इसको ना भूले कभी का हो गया वह यह कहें सभी है कर रहे हैं माना कि हम नए नए आए हैं डिजिटल बोर्ट पर इस पर इस बेचती करा ओगे लाइब वीडियो चल रहा भी जैठीक है चलो इसको बटा देते हैं इसको ना भूले 60-40 का रेश्यो सर आप कितने भी विद्वान हो जाओ ऑफ्षेंट टेडिंग के कितने भी विद्वान मान लिया कि आप उस वन परसेंट में आगे जो ऑफ्षेंट टेडिंग से पैसा कमा रहा है कमाता है लेकिन फिर भी सर हंड़ेड परस सरा सर जूट बोल रहा है उसका पीनल देख लेना पूरे महिने का पूरे साल का इसे नहीं हो सकता सर 60-40 का ही रेश्यो है वारन भफे भी नहीं कह सकता सर कोई दुनिया का टॉप का इन्वेस्टर नहीं कह सकता तो 60% टाइम आप पैसा कमाएंगे 40% पैसा 40% टाइम आप पै की एकविडिया को अच्छ एओन लिक्विडिटर अच्छ करने के लिए हैं जहां पर कहने का मतलब वहां पर बायर भी अवालेबल है seller भी available है जब buyer seller एक टाइम पे अच्छे quantity में available होते हैं तो आपको खरीदने बेचने में प्राबलम नहीं आती तो निपान का ETF देखो अच्छा क्यों मैं ETF रिकमेंट कर रहा हूँ चुकि ETF बहुत सस्ता होता है मतलब जितना निफ्टी का प्राइस होता है उससे लगभग सौ गुना कम ETF का प्राइस होता है अगर 18,000 निफ्टी चल रहा है तो 180 रुपए 170 रुपए के आसपास ETF का प्राइस होगा तो उसमें एक हफते मैं कहता हूँ कम से कम ट्रेड करके थोड़ा experience ले लो ट्रेडिंग का है ना उसमें बहुत ज़्यादा fluctuation भी नहीं होता है हाला कि ट्रेडर के लिए तो वह best होता है जिसमें सबसे ज़्यादा fluctuation हो क्योंकि वहां सबसे ज़्यादा कमाई होती है लेकिन हमेशा याद रखोजर जहां सबसे ज़्यादा कमाई की बात होती है ना वहां सबसे ज़् निफ्टि ट्रेडर में निफ्टि मेंस सबसे ज़्यादा फलक्ट्उइशन वाहां ट्रेडर भर्फूर गवाटा भी तो छिद्टिन एटीएफ में कर लो कुछ दिन उसके बाद नियुक्ति में कर लेना निफ्टि बैंक निफ्टि के में fluctuation कम है तो उसके comparison में रिष्क थोड़ा कम है मैं बानता हूं हाँ इन दोनों में एकाद दो महीना बितालो आप उसके बाद बैंक निफ्टी माना क्योंकि ट्रेडर का तो यही अड़ा है यही अड़ा है जैसे नसड़ियों का अड़ा होता है तो यह बात हमेशा ध्यान रखें नेक्स्ट बेसिक टू ट्रेड जो आज हम बात करने वाले है ना तीन से चार अजार रुपए रोज का कमाना है वही है तो इस तीन से चार अजार रुपए कमाने के लिए ना आपको दुनिया भर का option टेडिंग सीखने का जुरत नहीं है सर दुनिया में कुछ भी सीखने जाओ उसकी कोई सीमा है ही नहीं चाहे कुछ भी option टेडिंग stock market business कोई coaching वो जिगारे किदर भी चले जाओ यार किसी चीज़ की सीखने की कोई सीमा होती ही नहीं है ऐसी option टेडिंग की कोई सीमा नहीं है लेकिन एक ही दिन में हम जुरुआत म ही सारा हम लेकर कर बैड़ जाएगा फिर confused हो जाओगे और कुछ नहीं हो तो मैं कहता हूं आपको यह सिर्फ पांच चीज़ें चाहिए सर पांच चीजों में अगर आपने पकड़ अच्छी बना ली तो आपको डेली तीन से चारेजर रुपए रोजका कमाने से कोई नहीं जोग सकता अगेन वो 60-40 का रेशियो भी याद रखना वो 90-10 का रेशियो भी राद रखना उसके होने के बावजूद मैं कह रहा हूं वो 60% में 60-40 के रेशियो का रहते हुए वो 60% में 3-4,000 रुपए अपने को आप्शन टेडिंग से चाहिए तो ये पांच चीजों में म खूद रहो सबानो बजे तो उस वक्त आपको सेलर का माइंड सेट समझना है जो आप्शन बेचने वाला है अब हम और आप कौन हैं जनरली बायर है क्योंकि जनरली दम बायर की तरह ही हुचते हैं बायर छोटा होता है हजार दो हजार दस जार पंदर हजार लाग दिल करोडों में खैलता है बो सेंकड़ों क्रों सब्सक्राइ monsters दो स large थे मार्केट हमेशा यह समझ लो उसके हिसाब से चलता है वो चलाता है मार्केट मैंसे लिया ने मार्केट यितए हमने की भिला करवा रहा है तो हमारे कमाने की बढ़ जाती है उसका मिन्स का मैंसेट आपनी कि probability निश्चित पड़ेगी कैसे समझेंगे बताऊंगा भी थामा seller का mindset समझना है दूसरा right premium pickup भाई या premium को मतलब जो पैसा देते हैं option खरीदने के लिए सर जब हम option खरीदते हैं तो तीन option हमारे पास आते हैं खरीदने के लिए out the money in the money और add the money क्या होता है बताऊंगा क्यूं होता है यह भी बताऊंगा ठीक है तो हम पहले वो समझेंगे कि हमें किस पर खरीदना चाहिए और किस पर नहीं खरीदना चाहिए तीसरा find the range of support and resistance support resistance सबसे निचला point जहां market गिर के आ सकता है और सबसे उपर वाला जहां market उपर जाके इस तक टकराएगा वहां से नीचे आएगा उसको resistance बोलते हैं उपर वाला भाग सबसे उपर वाला भाग resistance सबसे नीचे वाला भाग support यानि कि अगर हमने यह find out कर लिया कि यह support का area है मतलब 19,000 और इधर 17,000 से नीचे ने जाएगा 19,000 से उपर ने जाएगा अगर हमने यह find out कर लिया तो हमारे को भाईया यह बीच का area मिल गया खिलने के लिए हम समझ गए यही अपना खेलने का playground है तो उपर यह नीचे हम जाएगे नी फिर ठीक PCR सही PCR कैसे निकाले put call ratio सही PCR मैं PCR नी सही PCR की बात कर रहा हूँ तो आज हम संग जेंगे इसमें और at last यह है भाईया 99% trader बरबाद हो जाते हैं अब वही लोग फिर बाहर जाकर कि जुआ like gambling पता नहीं क्या क्या कहीं एंट है और में फिर से प्याइज में कोई professional trader नहीं हूं मेरा घर बायर ट्रेडिंग से नहीं चलता है मैं ओडी ट्रेइनर हूं जब मन करता है ट्रेडिंग करता है और ऐसे नहीं हमیसा कमा कर निकल जाता हूँ गवाता भी हूँ लेकिन मूडी हूँ क्योंकि मेरे बिजनसे मेरा सब कुछ चलता है तो लेकिन मैं कुछ लोगो को जानता हूँ जो ट्रेडिंग से ही उनका सब कुछ चलता है इसलिए मैं कहा रहा हूँ यह 99 परसेंट ट्रेडर लूज करते हैं लेकिन 1 परसेंट तो भईया सर्वाइब भी करते हैं ठिक अब आवा आग गे गला थोड़ा भारी लग रहा है क्या थोड़ा है थोड़ा एक दुबार एक खासू तो बुरा मत मान जाना आईसे यह क्या सागल सरफ सेशन कर रहे खासी केजनीवाल बनकर कर आगे हैं इसे नहीं है थोड़ी गले में दिक्कत है इसलिए ठासूंगा आज यह क्या खोल लिया मैंने क्या खोल लिया यह क्या है एक दो तीन चार ठीक है समझाता हूं यही जान है यही जान है अगर इसको पढ़ना सीख गए तो फिर तो जहान है क्य है वैसे तो इसको कहते हैं option chain analysis लेकिन मैं भारी भर कम शब्दों को थोड़ा avoid करता हूं तो मारो गोली यह समझे लो यह पोथी पत्रा ग्रंथ है यही से अपने को सब कुछ मिलने वाला साड़ा नी चोड़ो तो पहला क्या है seller current mindset अपने को समझना है तो जैसा आमने बात कि है कि seller कौने भीया seller बापू है option trading का उसी खिसाब से market चलता है क्योंकि वह 1000 करोड लेकर के बैठा है आप कुछ लाख या कुछ 1000 लेकर बैठा हो वह 1000 करोड तो उसका जाएगा तो 1000 करोड जाएगा आपका तो कुछ 1000 या लाख जाएगा तो वह नहीं चाहेगा उसका 1000 करोड जाए कैसे समझें सेलर का करेंट माइंट सेट क्या है वह यह इस कॉलम को देख करके और इधर इस कॉलम को देख करके गूगल पर सर्च करना एन एसी ऑप्शन एनेलेसस आपको यही खुल के आएगा ठिक यह क्या है अप्श ओवाई ओपन इंट्रस्ट ओपन इंट्रस्ट क्या होता है ओपन का मतलब खुला इंट्रस्ट का मतलब जिसमें मेरी रूची है यह यह बताना चाहरा है कि सेलर को खिल खुली रूची अभी कितनी है खुली रूची कहने का मतलब रूची कहने का मतलब मार्गेट में रूची कहने क का मतलब सीधा नोट से होता है यह पैसे होता है रूची कहने का मतलब इतना कोंट्राक्ट इतना ओप्शन अभी खुला है अब जैसे हम बात करें 18500 के स्ट्राइक प्रैस पर श्ट्राइक प्राइस भी बता दूंगा सब्सक्राइब यह कहना चाहरा है कि 54,738 धन्दे अभी खुले हुए हैं 54,838 दुकाने अभी खुले हुए हैं मार्केट बजार ओपन है जैसा होता है न कोई मॉल जाओ एक मॉल में 100 दुकाने हैं तो ऐसा 100 दुकान अभी खुला हुआ है एक दुकान को मगरें में एक यानिग कशाया जायम पर शेलर ने पैसा लगा रखा है ऐसे सोल दे यह सोरते यह हैं 4500 आप्शन पर सिलर में भी पैसा लगा रखा है सर्च वाल हवन हजर ओबर स्मझ रहो हो कहां गया नंबर ऐसे ही 18,900 पर अगर देखो तो कितने 93,000 इतने contract open है इतने option open है इतने option का पैसा seller ने लगा रखा है सुर 93,000 contract यानि कि 93,000 option यानि कि 93,000 option का पैसा लगा रखा है seller ने ओ कभी चाहेगा ये डूबे क्या नहीं चाहेगा न तो अपने को इससे समझ में आएगा कि market किदर जाता है वही है क्यों मैं कह रहा हूँ अभी current जैसे यहाँ देखो अभी market बंदो चुका है जब हम ये session कर रहे हैं तो last जब close हुआ था इतने पर close हुआ था 18,826 पर तो 18,826 कहने का मतलब 18,850 सबसे पास है उसके 18,850 हो गया 18,024 होता तो हम 18,800 के पास मांगते है 18,850 के पास है ना है तो हम देखेंगे इदर call के side में क्या इस आप किताब चल रहा है वही है इसलिए मैं ये नहीं लेता नाचना पड़ता है इदर से इदर इदर से इदर कर अभी मजबूरी बनी तो लिया और आपको समझाने के लिए ठीक है तो कहां थे हम हाँ यहां थे अठारह अजारहाथ सो पचास पे हम देखेंगे वह यह चाओवन अजार इदर धन्दा खुला हुआ है और इसी अजारहाथ अजारहाथ सो पचास पर हम पूट के side देखेंगे अर्टिस हजार 573 इप समझ कि क्या होगे ना कि समझा देता हूँ क्या होता है कि हमारा प्लेडिक्षन जब ये है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा बतुलब अब प्राइस MARY बढ़ेगा ऑप्शन का यानि अब प्राइस बढ़ेगा शेयर का तो हम खरीद लेते हैं कॉल ठीक कॉल को कहते हैं सिई कॉल यका ये उरोपियन कै ये याई श्कल्य का फ़ाय कोशना वैया काम करना पईसा खमार धने अब जितना फॉट को कहते हैं पी Cynthia दीक के बाद पर चॉटव हम चाहते हैं इस हुट तथ ब्ढ़े बाते शींदी के अधी मिलिया कॉट और पुट को कहते हैं पी ए अगें ये ये यूरूपियन है क्यों है मार्दोगोली पुट पुट कप खरिते हैं जब हमारे को लगता है शेर प्राइस निच्चे जाने वाला है ड्रॉप होने वाला है ठीक है तो हम पुट करें देते हैं ठीक है इत्ता समझ में आ रहा है समझा पारों को नहीं समझा पारों मैं ठीक है अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो सेलर का करेंट माइंट अपने को समझने के लिए क्या चाहिए हमारे को ये पढ़ना आना चाहिए कि भीया कि अभी जितने स्ट्राइक प्राइस हैं 18,500 इदर से 4-5 नीचे लिलो इतने पे कितने कितने धंदे खुले हुए हैं कितने कितने ओप्शन्स खरीद रखे हैं अच्छा कॉल कब बेचेगा सेलर जब उसको मार्केट लगता है कि मार्केट नीचे जाएगा तब वो कॉल बेचेगा हम कॉल कब खरीदेंगे जब लगेग कॉकि जब market नीचे जाएगा उसने call बेच रखा तो यारी कि आप पैसा गवाओगे हम और आप पैसा गवाओएंगे तो seller पैसा कमाएगा जीरो सम गेम केते हैं ने इसको एक की जेव से निकला तभी दूसरे की जेव में जाएगा इसकी जेव से निकला तभी इसकी जेव में जाएगा कहीं तीसरी जगस तो पैसा आता नहीं है तो सेलर की जेव से निकल के पैसा बायर की जेव में जाता है बायर की जिब से निकल के seller की जिब में जाता है seller बड़ा है वो हतकंडे अपनाएगा वो कभी नहीं चाहेगा उसका पैसा डूबे ठिक तो call कब बेचता है seller जब उसको लगता है market अब नीचे जाएगा और जितने ज़्यादा लोग है इधर की side इस एक एनी point पे किसी point पे जितने ज़्यादा लोग है समझ जाओ वहाँ से market अब निचे जाने वाला है तभी तो बेचने वाले हैं इधर call और इधर put जितने ज़्यादा किसी point पे put हैं किसी भी point पे देख लेना किसी भी strike price पे जितने ज़्यादा है समझ जाओ वहाँ से market उपर जाएगा तभी तो इतने बेचने वालों का जमावड़ा लग गया वहाँ पर ठीक इतना समझ में आ रहा है अब आगे बढ़ते हैं चलो इस्ट्राइक प्राइस बताई देता हूं दो प्राइस होता है यह एक होता है स्पोर्ट प्राइस एक होता है स्ट्राइक प्राइस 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 होता है यह जो रनिंग प्राइस है करेंट क्या धंदा कित्ते बीचल रहा हुआ है इस्ट्राइक प्राइस होता है यह ठीक है मतलब पचास-पचास के गैप पे 18-900, 18-850, 18-800, 18-750 इधर भी ऐसे ही इधर भी ऐसे ही ठीक उसको इस्ट्राइक प्राइस बोलते है क्या relevance होता है spot price और strike price का spot price तो वो हो गया अभी price है क्या strike price के base पे न हम premium choose करते हैं कि अपने को options का कितना premium देना premium मतलब कितना पाइसा दे करके अपने को option खरीदना है अब जैसे for example मैं बताओं अब मालो कार का model के हिजाब से कार के price डिसाइड होती है मालो आपको sorry Mercedes खरीद नहीं है second hand Mercedes खरीद नहीं है अभी 2023 चल रहा है sir 2023 का current वाला Mercedes आप लोगे तो आपको हो सकता है पचास लाग का मिलेगा सी क्लास की बात कर रहा हूं सबसे निचले इस तरवाला 50 लाग क्यास पस आ जाता है और 2022 का वही model लोगे तो हो सकता है आपको 40 का मिले 2021 का लोगे तो वही model 30 लाग का मिले 2020 का वही हो सकता है 25 लाग का मिले यानि कि हर year by year price घटता है हर year by year price बढ़ता है तो यह जो इतने अलग-अलग prices है ना इसको अब strike price समझ लो तो हम decide करते हैं का अपने को budget कितना वही है 25 लाग अपना budget है लेना Mercedes ही है तो 2020 वाला model हम उठा लेते हैं अपना budget है कि वह 40 लाग रो budget है लेना Mercedes है तो हम क्या कर लेते हैं 2022 वाला मुठा लेते हैं ठीक उसी तरीके से options में हम चूज करते हैं कि अपने को कौन सा premium जम रहा है तो उस premium के हिजाब से strike सॉरी कौन सा strike price दोनों combination है basically हम प्रे यह देख करके यह लेते हैं यह देख करके यह लेते हैं तो कौन सा वाला अपने को जम रहा है उसके बेस पर हम premium पे कर देते हैं यह खेल होता है strike price का ठीक है spot price समझ गहें अभी वाला strike price वो time to time change होने वाला now अब धोड़ा आगे बढ़ते हैं seller current mindset seller king होता है समझे के नहीं समझे seller king होता है seller का movement जरू समझो अच्छा seller का movement समझने में आपको एक चीज़ और help करेगी चेंज इन ओई ओई यह वाला column देखो यह इस point पर 18500 पर 125 बंद हो गए माइनस ना 18550 पर इतने contract खुले हुए और तालिस सो मतलब नए आ गये इस वाले पर 232 बंद इस वाले पर 2000 बंद इस वाले पर 3000 बंद तो यह चेंज भी समझना ना कहीं किसी point पर price पर आपको ज्यादा सौधा बंद होते हुए दिखे ज्यादा contract ज्यादा option बंद होते हुए दिखे तो मतलब समझो कि वहाँ पर seller of mind बदल रहा है यह movement ज़रू समझना भाई है ठीक ना अब आगे बढ़ते हैं सपोर्ट रेसिस्टेंस बहुत ज़रूरी है इसके बिना कूदना ही नहीं मार्केट में कभी इसके बिना करना ही नहीं कभी option ट्रेटिंग इसके बिना कूद अगर रहे हो तो समझ लिए कोद रहे हो चिसका कोए अता पता ही नहीं कहां जाकर के मरोगे तो सब्सक्रा अभजश में में जब भी घुज़ रहे हो पहले पता करो सबसे पहली चीज़ यहीं जरूरी यह सपोर्ट रसेस्टेंस कितना बटन है इसमें क्या क्या खुलवा देता है हाँ अभ जैसे ऑसरो ऊकर्म में हैं जरूरी यहां जरूवा इस जएगा यहां malaria फॉर्श यह अज़ खॉन हे और यहां से मनलो अइसह आइसह करके यहां तगाएगा यहां से उपर जाएगा यह हुआ रेसिस्टेंस अपने को यह एरिया फाइंड करना है कि रेसिस्टेंस कहा है अपने को यह एरिया फाइंड करना है जोरी यह एरिया रेसिस्टेंस कहा है और यह एरिया सपोर्ट कहा है охै 만लो सतरह हजार पर ये हैं अठारा फांसव पर ये है हमने यह पता कर लिए तो हमेरा तो आप मेरा सारा खेल की इसी के से बीच से समझों अगें वो भी इसी के बैस पर हम खेलेंगे इसी कॉलम के बैस पर और उधर सेम इस कॉलम के बैस पर टिक रेंज फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले चीज इस चार्ट में वो देखो कि स्पॉर्ट प्राइस कहा है यह रहा स्पॉर्ट प्राइस ठीक है अब इस स्ट्राइक प्राइस से पांच चे उपर और पांच चे नीचे देख लो पांच चे उपर और पांच चे नीचे अगर यह प्राइस बढ़ता है तो सर देखो इस पांच चे उपर जाने में सबसे बड़ा ओई कौन सा है सबसे बड़ा नंबर आपको ओई में कौन सा दिखता है सबसे बड़ा नंब पर प्राइस क्या है भई या 18700 तो सर हमारा उपर जाने का जो रेसिस्टेंस हो गया वो 18700 निकल गया क्योंकि सबसे ज़्यादा धंदा खुला हुआ है सबसे ज़्यादा ऑप्शन्स यहां पर जो सेलर है वो ले तो यहां यह सबसे बड़ा नमबर है तो अपना ऊपर का रेसिस्टेंस वाला नमबर निकल गया यह ठिक इदर साइड नीचे जाने का क्याली में सरी हो उलता ही बोल दिया मैंने यह नंबर देखो उपर घट रहा है न भी यह तो यह इसको क्या कहूं मैं इसको डिजिटल बोर्ड कहूं कि इंट्रक्टिव पैनल कहूं कि जो फूंत्रू हमने लिया है यह नया ने अब फूंत्रू लिया है तो यूज भी करने की आदत नहीं है तो इसकी वज़े से भी थोड़ा होगा तो यह दो को प्राइस उपर घट रहा यह 18,700 का यह है ठिक अब अपने को इधर उपर वाला एरिया पता करना है इधर से पाच्छे जरा नीचे उतर के देखो इधर से पाच्छे नीचे उतर के हम जाएं तो सबसे बड़ा नंबर कहां पर है एक तो यह 29,000 का नंबर है अपने पास दूसरा अपना 13,000 का नंबर है फिर 8,000 का नंबर है उधर फिर 1400, 1800 तो यह 8,000 तक को हम पकड़ लेते हैं भी यह भी वैसे पकड़ना ज्यादा ठीक नहीं है कि सब्सक्राइब लेकिन ठीक है तो हम अपने को उपर का रेंज पता चल गया 18,950 का उपर का रेंज पता चल गया 18,700 नीचे का रेंज पता चल गया तो इसी के बीच अपने हो खेलना है अच्छे एक बात और यह जो मैं डेटा आपको बता रहा हूं यह सब पल पल चेंज हो सब्सक्राइब तो अपने को रेंज पता चल गया अभी का कॉड़ी इसी बीच अपने को खेलना है यह जो खेलना है ठीक सपोर्ट रेसिस्टेंस पता करषा लो आपका बहुत बड़ा मुद्दा सॉल होजाता है अब बढ़ते हैं आगे चलो गया तो सपोर्ट रेसिस्टेंस में प्रहट आउपtar पार वाला एरिया और चना रेंच स्था और पैसा कवा होगे ठीक लेंज गिफ्यू क्लारिटी वाट इस यूर प्ले अरिया आपका प्लेयर या कितना उसकी क्लारिटी देज़ता है लोग मेना रेंज के कुछ जाते हैं पिर तो मरेंगे पिर तो डूब होगे चलो भीया यह यह मोस्ट इंपोर्टन है यह मोस्ट इंपोर्टन है यह मोस्ट इंपोर्टन अविया ट्रेडिंग इस एटी परसेंट इमोशन 20% नौलेज मैं लोगों को देखता हूं ओप्षन की किताब वीडियो ट्रेनिंग गोर्सेस लिए जा रहा है लिए जा रहा है फिर भी लोस्ट कर देते हैं तर नॉलेज का रोल सिर्फ 20 पर्जेंडेश में आप किता भी सीख लो किता भी समय लगा दो पढ़ने में सीखने रोल भी सी पर्जेंड गा है और संड में कमाई का 20 80 परसेंड रोल इमोशन का है इमोशन कहने का मतलब हाद भी सोचता तो है कि मेरे को पांच चेट आज लेना है पांच चेट से ज्यादा नहीं करूंगा लेकिन पता चले पांच चेट में लॉस हुआ वो गुस्या में आज तो भी ना प्रॉफिट ली हम जाएंगे नहीं चटा ठेट सत्वाट अट वाट फिर दस वे टेट तक पता चलता है पूरा बैंक से खाली हो चुका हुता है टीक है ऐसे ही जब मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है अभी कितना हजार लोस दो जालाशती ब्रॉस नाइड परॉफिट में अच्छा परॉफिट में बंदा आता है तो हजार ब्रॉफिट लोज में तिन निकल बाइट तो यह झाल उसका है है नहीं गई के घ्र इसका होता है जिसने अपना प्रिंसिपल बना रखा आए कि दस परसेंट से उपर प्रोफिट मेरको नहीं चाहिए दस परसेंट से ज़ाधा अपने को लोज तो सर 10% profit उसको दिखता है निकल लेता है उसे तरीके 10% उसको loss भी दिखता है न वहाँ भी निकल लेता है यानि कि principle का पर अडिग है वो अपने सिधान तो पर अडिग है emotion उस पर हावी नहीं है ऐसा आदमी पैसा कमाता है जर परपूर कमाता है और ध्यान रहे इसका role 80% है आ trading psychology साढ़े तीन लाख से जादा लोगों ने इस audio book को सुना है इस audio book में ट्रेडिंग के psychology related आपको सब को सीखने को मिलता है क्योंकि roll भाईया 80% AC का है ता आप इसको miss नहीं कर सकते कुकू FM इंडिया का leading audio show platform है जहां 15 सब्सक्राइबर्स हैं 1200 घंटे का content यहां पर हर महीने अड़ हो रहा है सिर्फ 2023 में 45 लाग घंटे का content प्ले किया गया है जिसमें देड़ लाग घंटे लोगोंने daily सुना है और इस आप के rating भी 4.5 प्लस है कुकू FM पहले से बड़ा और बहतर हो चुका है और आपको दे रहा है 50% discount on first month of monthly subscription यानि कि 99 नहीं सिर्फ 49 पे करना है इस 50% discount को पाने के लिए आपको use करना है code हमारा srs50 को आपको download करने का link और discount code हमने दोनों description में भी और comment box में भी पिन कर रखा है और option trading में psychology सीखने के साथ साथ technical चीजें भी यह बहुत ज़रूरी है और technical चीजों में मैं कहूँ सबसे ज़्यादा अगर कुछ important है that is price action trading एक audiobook है कुकू FM पर ही price action trading ही नाम है उसका 6 लाग से ज़्यादा लोगों ने उसको सुना है इस audiobook को भी ज़रूर सुनो क्योंकि आपको सबसे ज़्यादा help करने वाला है price action trading में आपकी expertise और वैसे भी कुकू FM को अपनी lifestyle में ज़रूर अड़ केजे क्योंकि आपका जो फाल्तू का screen देखने का आदत होता है ना स्क्रीन को स्क्रॉल करने का आदत होता है उससे बचने में बहुत मदद करता है कि कुकू FM और ना सिर्फ बचने में आपकी productivity को इंप्रूव करता है आज मुझे एक साल से जादा हो गए है कुकू FM मेरी life का learning partner बन चुगा है लगबख हर राज हर रोज रात को सोने से पहले म आप back to the topic आते हैं ठीक है यह समझ गए ट्रेडिंग 80% emotion का गेम है आप आगे बढ़ते हैं राइट प्रीमियम पिक अप बैया जो माल खरीद रहे हो उस माल का सही पैसा पे कर रहे हो कि नहीं है ऐसा तो नहीं कि 10 रुपे की चीज 15 में खरीद के ला रहे हो आप ऐसा तो नह पुसान भी हुआ न वो है तो ऐसे ही इसका खेल होता है यह भी यह इसको यादर को लास्ट इड़ेट प्राइस यह होता है प्रीमियम इतने पर हम करीदते हैं अब मालो 80 रुपे का अगर हम खरीद रहे हैं तो हम निफ्टी खरीदर और निफ्टी 50 का लॉट होता है आपक इंडल ऑप्षन तो अपको मिलता निए तो 50 ऑप्षन का लॉट निफ्टी में होता है तो 80 इंटू 50 जित्ता होता है वो कर लो भी यह तो उतने का आपको पढ़ता है अब 109 रुपे अगर इसका प्राइस है तो 109 इंटू 50 वो कर लो भी यह तो लगब 5500 पास पास पड़ इसमें बहुत सारे लोग बड़ी वली एक गलती करते हैं क्या गलती करते हैं उस गलती को समझने से पहले प्राइस किस-किस तरह का होता है पहले यह समझो वह यह प्राइस होता है अपना तीन थरह का गया प्राइस होता है अपना ओटी एम आउट दा मानी खिचती है मैंने मनी को देगा ऐसे ही आप भी खिच देना खिच करके कमाऊ भर पूर कमाऊ झाल कर खिच करना बड़ता है खिर करते करते आदस हो जाएगी चलो वापस जाते हैं इस पर ओट्यम यह होता है ओटियम यह होता है सो रुपे के चीज उसका एक सो बीस दिर सो, दो सो तिन सो, चार सो, पान सो, छे सो मतलब एक्शुल प्राइस से जितना उपर की तरफ बढ़ रहा है सर वो ओटियम हो गया कॉल के लिए यह दो दुनिया है समझ मैं आ रहा है ना यह कॉल के दुनिया है अरे यार फिर से नहीं लगँगा मैं समझ जाओ, यह कॉल के दुनिया है यह पुट के दुनिया है, ठीक तो कॉल के दुनिया में प्राइस जितना ओपर की तरफ जा रहा है अच्छा, लाना पड़ेगा अब लग रहा है कहा चला गया? आई आगया ठिक कॉल की दुनिया में यह देखो यह पीला वाला जो एरिया है ना प्यर का अरे जो प्यर का वेरिया दिख रहे हो ना यह प्यर का वाला एरिया कॉल की दुनिया में हो गया in the money वैसे बोलते है इसको मैंने सुचा पहले ओटीम समझा दूँ चलो साथ में आ गया प्राइस जैसे जैसे निचे गिर रहा है वो out the money होता चला गया put में ठीक है जैसे जैसे नीचे गिर रहा है वो out the money हो गया अब यह हो गया इसके लिए call के लिए for call यह area हो गया आई टी एम इंदमनी अंदर वाला पास वाला ठीक है ऐसे ही पीला एरिया देखो पुट में ऐसा नीची और है मैंने स्क्रिंशॉट लिया तो इत्ता है है यह पुट के लिए हो गया आई टी एम ठीक है अच्छा इसका कर बदन क्या बदन देते हैं कि देखो कलर बदलनाी मुझा आगया से ऐसे गया मैं कलर बदलना यह देखो हलाकि गलत कलर बदल दिया यह यह लो तो दिखी नहीं रहा है ले लिया चलू तो पूट के लिए हमने ले लिया इदर इसको बोलते हैं ओटी एम ऐसा ही यह वाला जो एरिया है यह सही नीचे और जाएगा कॉल के लिए यह है ओटी एम और टम नहीं लेना अपने आपको IDM नहीं लेना यह क야지 फेक्ट रोटें मीनलना आप यूंद यूड लेना है इन्टा मैं वनि से लेना कि फिर आग्ट भी Wanna Flavies सब्सक्राइब होता है ओटियम आईटियम और एटियम पाईसे निकलने वाला एटियम नहीं है यह यह एक्टमनी है पाईसे पर चारके बैठ जा उसको एटियम मतलब सबसे पास वाला जैसे 18826 है तो अट्रहाइब अब समझो होता क्या है हाटा देते हैं सबको होता क्या है ध्यान से देखिए इन केस ऑफ कॉल तहां गया प्राइस आप देखो यह प्राइस जैसे जैसे प्राइस जैसे जैसे घट रहा है वैसे वैसे आपको प्राइस यहां बढ़ता हो दिखेगा असी था एक सो नो है 147,184 है 225,25 तरह यह प्राइस मतलब बढ़ता जा रहा है एक चीश समझो प्राइस जितना बढ़ता जा रहा है ना उसको अचीव करने की प्राइबिलिटी वी बढ़ती जा रही है ऐसा एकदम हमेशा उपर के केस में नहीं है अब जैसे 18,850 है तो मार्केट गिर करके हो सकता है कि तरह जाए इसके उपर ज्यादा नहीं होगा तो ऐसा नहीं कि हमें रोज पकड़ो आप 4-5 रोज उपर नीचे 4-5 रोज उपर 4-5 रोज नीचे में हमारे को प्राइस अगर उपर बढ़ रहा है तो प्राइबिलिटी वहां पर करेंट मार्केट सिचुएशन के हिसाब से ज हम 18,550 के रखर लेते हैं तो अपने को महंगा पड़ेगा तीन सो पंदरा इंटू पचास कर लो उतने का अपने को निफ्टी पड़ेगा हम अगर 18,850 पड़ेते हैं तो 80 into 50 कर लो भी ए उतने का अपने को पैसा देना पड़ेगा एक लोट का इसी तरीके से इधर पुट क चला जाएगा और बढ़ते चले जाओगा पैसा घटता चला जाएगा गलती शुरुवात में लोग यह करते हैं कि आउट दमनी चुकि सस्ता है तो लोग खरीद लेते हैं लेकिन पैसा पूरा खा जाता है आउट जमाई मिलना जलना कुछ नहीं आपको कैसे माल लो आपने आ सब्सक्राइब तो बीस हजार जाने वाला है क्या एक दिन में आठारा हजार से बीस जड़ चला जाएगा दो हजार पॉइंट की बड़त हो जाएगी एक दिन में ऐसा होने वाला है नहीं अब चुकि आद्मी पचास पैसा यह कुरुपए देखकर मोहित हो जाता है कहता ही वैए तो बड़ा स सस्ता मिल रहा है आपने को 500 रुपए में पूरा गांपुरा अषी अश्डागा 250 बर्वा पूरा अउट जाए गया सब चोड़ दो होता क्या है जितना ज़्यादा आउट दो नी कप पैसा पे करके लेते होना सरॉप्षन एक ऐसा है जो कि टाइम से थिटा डिकेयर प्रीमियम डिकेयर आपका रोज करता चला जाता है जैसे गाड़ी का एक्जामपल लो गाड़ी एक एक अप्रिशेटिंग यह चीज इनसान पर भी लागो होती है इनसान की भी वैल्यू समय पर खतम होती है अगर उसने अपने आपको अपग्रेड नहीं करता चला गया तो क्योंकि उम्र बढ़ रही है ना आप बुढ़ापे की तरफ बढ़ रहे हो ना सरीर कमजोर होता चला जाएगा आपके पास जिंदगी जीने का कुछ कर गुजरने का समय कम होता चाला जा रहा है अब अची के उमर में आदे महोज गया तो क्या यह उखाड लिगा आदमी उसके बॉड़ी में इनरजी नहीं बची कुछ करने का ठीक है तो आपने जैसे हमने इंसान का का एकजामपल लिया समय के साथ साथ इनकी वेलिव घठती चली जाती है उसी तरीके से कोई भी option सर उसके समाई के साथ उसके कीमत जितना कीमत आपने उसका दिया है ना उसकी वो value घटती चली जाती है आज आपने जिस चीज़ को 100 रुपे में देख करके खरीदा है सर कल उसकी value 90 के हिसाब से trade हो रही होगी profit loss आपका 90 के हिसाब से calculate होगा परसो 80 के हिसाब से होगा 350 के हिसाब से होगा नरसो हो सकता है 20 के हिसाब से होगा तो इसलिए options में एक चीज़ recommendation होता है कि carry मत करो option को आज के आज निप्टा दो खतम करो सोदा चाहे profit loss हो आज के आज निप्टो निकलो तो price otm ज़्यादा दूर का नहीं लेने का similarly item ज़्यादा दूर का नहीं लेने का अपने को 4-5 रो ऊपर और 4-5 रो नीचे देख के लेना depend upon range पहले range देख लेना तब ही मैंने का कि range सबसे पहली चीज़ है range देख लिया ना range पता चला कि इसके हिसाब से तीन रो नीचे और तीन रो ऊपर का है और आपको सागर सर ने 45 रो बोला है हम तो 45 रो ही देखेंगे अरे बेवकूब आदमी सपोर्ट और रिसिस्टेंस का खेल भी तो पता है पहले तो सपोर्ट रिसिस्टेंस अगर सुबह सुबह देख लि भाइस मणे इतने के भीच हम एतने के बीच अपना प्रीमियम चुनेंगे न इसके ब्योंड फारीमियम चुनने नहीं जाएंगे चाहे कितना भी ज्याता और यह 505 पन का प्रीमियम ले कर भाहे सब बैठा है तो कि अप सपोर्ट रिसिश्टेंस में को बता दिया कि 18 दिया है सही प्राइस सपोर्ट एसेस्टिंस पहले डिसाइड गरो इतने प्राइस से प्राइस तक ही मिझा खेलना है उसके बाद सही प्रीमिम चुनने के लिए इधर आ समझे समझे के नहें समझञे मजह समझा मुझे पता हो कमेंड वॉक्स में लिखके बताओ अगर सेशन में मजह लिके बटाओ अच्छा लगता है ठिक अब अब को अगार थे कुछ मैं मिस कर रहा हो न हो फॉच थे इस अई है बताना की यह बNew दो आला य networkр Driver तो OTM तो सबसे पहले avoid करो out the money दूर का price वाला नहीं खरे दिना अच्छा सेम ITM भी मैं कहूंगा ITM भी बहुत ज़्यादा दूर वाला नहीं लेना है OTM भी बहुत ज़्यादा दूर वाला नहीं लेना है support resistance के दाइरे में जो price आ रहा है उसी पर खेलेंगे हम प्रीमियम ढिके का concept भीया जैसे जैसे समय बढ़ता है आपके option का प्रीमियम जो दिया है अपने जो पैसा पे किया है उसकी आउकात कम होती चली जाती है फिर कुछ नहीं मिलेगा और थर्सडे एक्सपाइरी आते आते तो फिर कुछ पचे गई नहीं कि मुझे अभी किसे से मेरी बात हुरी थी को नया लर्णर है थो वह बता रहे थे सर रारा से और का म्न memb मल चलोती थी तो प्रइस है अरे में खाश्डे तो मंडि में बैठने का दिन होता है कि यमिदा ब्रष्ण को सारा माल हर सैलर जो है सस्तै विसता है स्व का माल आपको 10 रुपे मील रहा होता है उससे उसवा है तो पीक प्रीमियम लो उपशन करने के माइंडसेट यह उधाली है अरे टाइम लिए टिकेंट मोइ सता है आपके premium की value घटती चली जाती है अउकाद घटती चली जाती है खतम हो जागा काई या बहुत कोई लिए हरकत कर रहे हो इसा नहीं करने का ठीक अगड़ो पीसियार पुट कॉल रेशियो सेशन बहुत लंबा हो जाएगा कर दूं क्या चलो शॉट में बताता हूं शॉट में बता देखो नों पीसीयर क्या होना पुट कॉल रिशियो से यह देखो यह एक डोटल नंबर यहां पर लिखा हुआ है किसका इसका ओए का इसी तरीके से एक तोटल नंबर इधर लिखा हुआ है क्यों एक सा聊ॉट कितना टोटल नंबर है इसको जोड़ के नीचे पुट का दिखा रहा है और कितना ओपन इंट्रेस्ट खुला ध्रंदा इसका टोटल नंबर यहां दिखा रहा है एनसी के वेबसाइट के आपको देख जागा है नसी ऑफ्शन चैनली को तर दिख जाएगा सर पुट के साइड का ओई और कॉल के साइड का ओई मतलब पूट डिवाइड़ वाइड़ वाला कॉल जो नंबर आ रहा है टोटल उसकी वेल्यू अगर वन पॉइंट फाइव से या फिर जादा है वन पॉइंट फाइव या उससे उपर जादा है यानि कि मार्केट यहां से बुलिश होने वाला है उपर की तरफ जाएगा अगर इसका रेशियो वन सरी अरे याड कहां से डिलीट होता है वह यह देगरो नएने चीजम किता दिकत होता है अब यही चला गया आओ भई आगया यह लूल लेते हैं पुट बाइक ऑल अगर वन पॉंट फाइव से उपर है तो मार्केट वया उपर की तरफ रहेगी पूट डिवाइड़ वाइक ऑल इसका रेशियो अगर वन या उससे भी कम है तो मार्केट फिर नीचे की तरफ रहेगी ठीक है अच्छे यहां पे एक्चिस ध्यान से समझे पुट ओवाई वाले कॉलम का बोल रहा हुआ उसका टोटल जोड करके ठीक है यहां परेक्चिस ध्यान दीचेगा कहा गया विया जिराव निकालने फिर से अब तक लोगों को देखा है जो लोग सिखाते हैं उसमें तुरूटी एक कमी मुझे दिखी है और कहां गया यह रहा हां यह यह ना आज यह तो है उसमें कमी मुझे क्या देखी है लोग दरसल यह टोटल जोड लेते हैं खर मैने तो इस प्रिंशॉट लिया है आप नसी के जाने का उतना पॉसिबिलिटी एन यह उत्ता मार्केट नीचे नी जाएगा उत्ता मार्केट उपर नीजाएगा और सब को जोड़ लेते हैं तो मुझे लगता है सब को जोड़ने है क्या मतलब सर्क करेंट जितना प्राइज है उससे पाच उपर और पाच नीचे अगें यह भी मैं कहूँगा सपोर्ट एससेंस के दाइरे के साब से अगर सपोर्ट एससेंस का जितना डायरा है सर उसको यह ववाई टोटल नमबर जितना यह नंबर जो भी है इसको जोड़ दो अगर support resistance मेरा कह रहा है 5 नमबर उपर बतलब इससे 5 उपर और इससे 5 निचे अगर ऐसा कह रहा है दो यह उपर निचे हो confused ना हो ना मैं इसके हिसाब से बोल रहा हूं ठीक है अगर वो कह रहा है 5 उपर 5 निचे तो यह जो नमबर आ रहा है इसको सर जोड़ दो एक्सल सीट में केक्सल सीट RIGHT अगली सेमी लाहएं समय लगता है तो एक मिनटे अंतराल का उसको रफड़न लेसकते रह सकते हो 5 उपर नीचे उसको जोड़ा इससानी करके जोड़ा नमबर यह जोगलो बीट डिवाइड गालई कौल करो तो मार्केट पर चाने के पॉसिबीटी है एक से कमा रहा है तो मार्केट अब नीचे जाने के पॉसिबिल्टी अ और एक सदेड के बीच रह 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 दा मार्केट फिर साइड वेस की तरफ रहेगा न प्रॉफिट्न लॉस में ठिक आवार के ठीक अच्छा ये जो पीस होता है ना सप्सेन में पालना होता है शर्श में तो ऐसा है कि कोई भी कोई भी चार्ट कोई भी टेक्निक कुछ भी करई एक का Cup फर्स्ट सपोर्ट एंड एसिस्टन्स दूसरा प्रीमियम कैल्कुलेट और तीसरा पीसियर यह तो इनों को मिला के अगर आप चलो गए ना तो ऐसी पॉसिबिलिटी होती है कि 80% time 70% time आप सही हो के लेकिन 30% 20% time तो फिर भी गलत हो गए अरे बढ़ो हाँ अब में चीज भगिया यह समझे लोग क्या गलती करते हैं लोग इसके चक्कर में बरबाद होते हैं और इसी के चक्कर में यह इंडस्टी थोड़ी बदनाम भी है हाई यह ठीक तो है पहली कलती रीजन टू ट्रेड सर कोई भी ट्रेड लोग एक रीजन होना चीए आपका जैसे मुझे यहां भी यह दिल मचल रहा है लग रहा है मार्केट उपर जाएगा लाद पैसा दिल मचल रहा है तुमारा तो पैस वाले के जाएगा सेलर फिर तुम नोट कर लो कि मैंने ये चीजन इस वज़़े से लिए क्यूं डेली और वीकली उसको रिव्यू करो रात को सुने से पहले पढ़ी दीर रिजन यह ता अगर में तो किस किस वज़े से गलत हुआ है ऑगर सही हुआ है तो कि गलत हुआ है जब आ यह आप एक-दो महीने करें तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छा यह वजह से मेरे गज़त होता है यह वज़से मेरा सही होता है बतलब सही रिजन इसका यह है आप खुदी निकाल लोगे एक दो महीने यह करो ठीक है ट्रेल स्टॉप लॉस्स स्टॉप लॉस्स मैंने आपको नहीं बता है बड़ा इ भी आपने ऐसा ही कि पांसर पर लॉस है तो जैसे 600 पर लॉस जाए मेरा उड़ा देना स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस्टॉप लॉस्टॉप करो फिर वह सिस्टम अपने आप वह बेच देगा हूँ आपका ऑप्शन अपने आप बेच दिया जाएगा नेवर होल्ड यॉर ऑप्शन बियॉंड डे यह करना बंद करो एक दिन से उपर का ऑप्शन होल्ड मत करो गया उसका वैल्यू घटा चला जाता है अपना प्रिंसिपल बना इसको फॉलो करो सर ऐसा निक जैसे मेरे सुरुवात में बदा है कि प्रिंसिपल अमने बना रखाए कि पांस चेट मुझे रोज लेना है और फास्टे घाटे में गया नुकसान हुआ है तो छटा लेंगा जब तक जीतेंगे नहीं जब तक प्रॉ प्रॉफित हो गए फिर तुम उठने लाइक ही नहीं बच ओगे उठने लाइक ही नहीं चोड़ेगे सारा पैसा लेके चला जाएगा ठीक है परसेंटेज ऑफ लॉस शुट भी इक्वल तू परसेंटेज अफ प्रॉफित हाँ यह बहुत बड़ी गलती होती है प्रॉफित ठीक है नहीं जला कुछ नहीं नहीं आए उसे करते करते बता चला कि 15 बीच अरुब लेकर है चला गए हमारे के आप मिधा अगर प्रॉफित के टाइम पर एक हहार में अप निकल लिए तो लौस के टाइम पर भी लॉस ही एक हजार गया तो भी निकलो ऊसे ऊसर उपर का थै आपके लगने से नहीं होता है प्रिंसिपल पनाओ इमोशन का गेम बुला नाइटी परसेंट इमोशन के लिए नॉलेज नॉलेज जड़ा कतरा रहे हैं पर ठीक है प्रॉफिल फिल्म एक यू ओवर कॉंफिड अच्छा यह भी होता है चार दिन आपने टेड़ किया पांच दिन टेड़ के लगतार पांच दिन आपका प्रॉफिट अचला जाएगा ना सर सीखने से आपका ध्यान कतम हो जाएगा जो एनलेसिस मैंने करने को गान वह अनलेसिस आपकरना बंद कर दोगे फिर आफ राजा की तरफ फिल करने लगता है और चटे दिन सर पांच दिन जि फिर भी सोलवे दिन उसी अलर्टनेस के साथ बैटेंगे ठीक है फिक्स ते नंबर अफ डेली ट्रेड नो इमोशन ट्रेडिंग कितना ट्रेड करना है और कितने पैसे का ट्रेड करना है फिक्स होना चीज़ से और हां सेशन एंड होड़ एक बार फिर से रिमाइंड कर दू कुकू.fm आपको दे रहा है 50% डिसकाउंट उसके लिए डिसकाउंट कोड यूज करना ना भोले srs50 डाउनलोड करने का लिंक और कूपन कोड दोनों हमने description और pin comment में भी दे रखा है तो आज के सेशन में इतना ही बाकी कुछ रह गया हो कुछ बताना रह गया हो तो मुझे enjoy किया मज़ा आया तो वो भी मुझे comment box में लिखके बताईए जरू बताईए बताओ बताना ही पड़ेगा